अगले बरस यानी 2022 में असेंबली चुनाव है। चुनावी साल मानकर अब योगी सरकार ने जिले में विकास कार्यों की हकीकत परखनी शुरू कर दी है। शायद यही वजह है कि उत्तर प्रदेश विधानसभा की प्राक्कलन समिति की द्वितीय उप समिति की 10 सदस्यीय टीम बुधवार को सीतापुर आएगी। यहां पर विभागीय अफसरों के संग बैठक में गुफ्तगू कर सरकारी विभागों की परियोजनाओं की हकीकत जानेगी, बाद में अपनी रिपोर्ट सरकार को देगी। आपको बता दें कि शासन स्तर से गठित उत्तर प्रदेश विधानसभा की प्राक्कलन समिति की द्वितीय उप समिति में ज्ञानेंद्र को सभापति बनाया गया है, जबकि सुरेश्वर सिंह, साकेंद्र प्रताप वर्मा, रोशन लाल वर्मा, धर्मेंद्र सिंह शाक्य, पप्पू भैया, दुर्गा प्रसाद यादव, राकेश प्रताप सिंह, डॉक्टर हरगोविंद भार्गव, कुंवर माधवेंद्र प्रताप सिंह और आशीष सिंह पटेल आशु को बतौर सहयोगी सदस्य बनाया गया है। दस सदस्यीय यह टीम बुधवार की दोपहर दो बजे लखनऊ से सीतापुर के लिए रवाना होगी और वाया सड़क मार्ग होते हुए सीतापुर सर्किट हाउस पहुंचेगी। यहां पर टीम समाज कल्याण विभाग, नगर विकास विभाग, राजस्व विभाग, पंचायती राज विभाग, चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग, ग्राम विकास विभाग, गृह विभाग, ऊर्जा विभाग तथा पर्यटन विभाग के अधिकारियों के साथ ही बैठक करेगी और बिंदुवार संबोधित विभागों की कार्यों की समीक्षा कर प्रगति जानेगी। इसके अलावा यह टीम विकास कार्यों का स्थलीय सत्यापन भी करेगी।
नमस्कार, मैं हूं सतीश कौशिक, एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और आपका चहेता हास्य कलाकार। मेरा नाम है कैलेंडर, मैं तो चला किचन के अंदर। और आप मुझे देख रहे हैं eye india पर। देखते रहिए eye India.
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.